आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Which of the following condition of angiospermic embryo sac is seen at maturity? यहाँ पे पूछा गया है कि maturity में embryo sac जो कि एंजियोस्पर्म में पाए जाते हैं वो किस तरीके से दिखते हैं। तो यहाँ पे अगर हम लोग embryo sac का डायग्राम बनाते हैं तो यहाँ पे पहले दिखाई देते हैं तीन सेल जो कि एंटीपोडल सेल के नाम से हम लोग जानते हैं, एंटीपोडल सेल्स। फिर क्या होता है कि बीच में दो पोलर न्यूक्लियाई पाए जाते हैं और नीचे क्या होता है तो नीचे प्रेजेंट रहते हैं बीच में एग सेल, ये होता है एग, और एग के साइड में रहते हैं दो साइनर्जिड्स, ये हो गए दो साइनर्जिड्स। और ये सारे मिलके क्या बनाते हैं तो ये सारे मिलके एक embryo sac क्रिएट करते हैं, जिसमें अगर हम लोग गिने तो कितने सारे न्यूक्लियाई होते हैं, तो यहाँ पे one two three four five six seven eight, eight nucleus, eight nuclei का स्ट्रक्चर जो है वो दिखाई देता है। लेकिन अगर अनयूजुअल पार्ट का बात करें तो ये जो पोलर न्यूक्लियाई है ये क्या होता है, ये एक ही सेल से बना हुआ होता है, लेकिन न्यूक्लियस इसमें टू होते हैं। तो इसीलिए सेल जो होते हैं वो कितने हो जाते हैं, तीन एंटीपोडल सेल हो जाते हैं। एक होता है सेल जो कि पोलर न्यूक्लियाई है, दो साइनर्जिड और एक एग। इसलिए जो सेल नंबर होता है वो सेवन सेल्ड होता है, जिसके वजह से हम लोग क्या कह सकते हैं कि जो embryo sac होता है वो maturity में seven cell eight nucleate structure form करता है। इसी हिसाब से हमारा फर्स्ट ऑप्शन जो है ये बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा और इसी को हम लोग टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।